उस दिन देखना कितने बड़े होगे, बहुत बड़े होगे, तो जिस परकार हम बड़े होते हैं, उसी परकार से उसी तरह से जो छोटे पोदे होते हैं, वो भी एक पेड बन जाते हैं, आपकी बुक में दे रखा देखो, पहले छोटा सा बीज है, उसके बाद थोड़ा सा उसके बाद थोड़ा और बढ़ा हुआ और उसके बाद वो बहुत बढ़ा हो गया उसके तो आम लगे आम दिग्रन लगे हुए तो इतना बढ़ा हो गया You learn new things as you grow up You learn new things as you grow up You learn new things as you grow up यानि आप जैसे जैसे बड़े होते हो आप नई चीज़े सीखते हो आप जैसे जैसे बड़े होते हो क्या हो करते हो नई चीज़े सीखते हो भोलो ना नहीं है बेटा नई चीज़े सीखते हैं जैसे जैसे बड़े होते हैं तो जैसे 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 समझदार होते हैं जैसे जैसे आप बड़े होते हो वैसे वैसे समझदार बंते जाओगे और समझदार बनोगे तो क्या होगा अगर आप समझदार जैसे बनते जाओगे सांते तो क्या होगा बताओ तो यादी नई चीजा सिखोगे तभी समझदार बनोगे जिसे देखो यहां लिखावा है you can read आप लिख सकते हो एक छोटा सा बचा देखो जो लिख रहा है लिखावा नेचे you can read आप लिख सकते हैं फिर लिखा you can write sorry read का मिंद पढ़ना होता तो याप पढ़ सकते हैं फिर लिखा you can write आप लिख सकते हैं और you can operate computer याप computer चला सकते और चलाना होता है ओ पी यारेटी operate होता चलाना आप देखो जब सबसे पहले इस्कूल में आयते आप छोटे थे जब आप प्लेग्रूप में पढ़ते थे तो आपको कुछ भी नहीं आता था आपको एभी सीरी नहीं आती थी आपको लिखना नहीं आता था फिर दिरे दिरे आप जैसे नर्सरी क्लास में आये तो आपने कुछ सिखा नर्सरी के बाद आप केजी में आये तो और आपने कुछ सिखा और आप फस्ट में आगे तो आपने और कुछ सिखा यानि दिरे दिरे आप पढ़ना भी सीख जाओगे लिखना सीख जाओगे अगर बात क्या होई जैसे जैसे बड़े यानि हम जैसे जैसे, हम जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हम जैसे जैसे बड़े होते हैं, कई जादा वस्तुओं को करते हैं, बहुत सारी वस्तुओं को हम करते हैं, बहुत सारा काम करने लग जाते हैं, हम जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं, तो क्या होता है, बहुत सारी च चोटे थे प्ले ग्रूप में पढ़ने के लिए आये थे तब आपको पता था तब आपको कितना लिखना लिखना आता था अगर नहीं आता था और अब आप सारी चीज ऐसी गए फिर बेड़ा देखो पेज निकालो आगे चैप्टर देखो पूरा ही हो गया दो दिन में पू नहीं को पहला ही का फिनोमेन अब ग्राइब थे प्रॉट सारी जे लिखना झूपर प्हट अच्पाद रकिनोमेन क्या होता फिनोमेन संसेट सांथक्त सम्थीज तब हेट को तो हम आपको नहीं एम आपको धाब मैं जाडेंडेश एचे डबल पी एल हैपन और एस आइस टी एग्जिस्ट मतलब क्या होता है फिनोमेनन होता है प्राकर्थी गटना यहां लिख देना हिंदी में फिनोमेनन होता है प्राकर्थी का गटना हिंदी मतलब क्या होता इसका ऐसा कुछ जो होने या मौजूद होने के लिए होता है ऐसा कुछ जो होने के लिए होने या मौजूद होने के लिए होने या मौजूद होने के लिए मनाया जाता है अब जड़ का मिस अउलों करना होता है यहां मनाया जाता है एसा कुछ जो होने या मौजूद होने के लिए मनाया जाता है मनाया जाता है यह लिखा विटा पहला कीवर्ड जो है हमारा फिनोमेनन फिनोमेनन का मिस प्राकर्दी घटना और हिंदी मतलब क्या इसा कुछ जो होने या मौजूद होने के लिए मनाया जाता फिर देखो क्या है चाइल्वूड चाइल्वूड यानि बचपन चाइल्वूड मतलब बचपन और यह क्या होता है सम Start May इंड प्राकर्दी और यह जो मतला कुर चाइल्व के लिएल्वूड कि अ वीवर्षिया जाता ह् साइल्वूड पैर्षियं वीवर्षियं पिर्श्र अप डिया रसी है धिर्टीव In ley इसे चाइल्ड, इसका तुम्हें लिख दिया बच्पन, यह एक आदमी के जीवन में वह अवदी है, यह समय है, जब वह बच्पन, यह बची, जब बच्पन होता है, यह होती है, यह और सी दोनों लिखावा, यानि अगर सबोज करो, लड़की है तो उसके लिए होती है, और लड़का है तो उसके लिए होता है, मैंने ओमर में क्या दिया है, यानि प्रागर्थी गटना, something that is observed to happen, और एसा कुछ है, जो होने या मौझूद होने के लिए मनाया जाता है, और दूसरा चाइल्ड यानि बच्पन, it is the period of, period in the life of a person, यानि यह एक व्यक्ति के जीव, आदमी मत लिखो बेटा, व्यक्ति लिखो, मैं कामी सा आदमी होता न, तो देखो आप क्या लिखना, जो मैंने आदमी लिखा न, मैंने आदमी की जगह आपको लिखना है, व्यक्त लिख दो, जहां एक व्यक्ति के जीवन में वहां अउधी है, जब बच्पन होता है, जब व्यक्ति के जीवन में वहां अउधी है, जब वह कोई बच्चा होता है, या कोई बच्ची होती है, उसको बेटा चाइटूड कहते बच्पन, जब आप बच्चे होते तभी बच् मेर्स रिकॉल इस लॉज लिविंग्वरों की सभी सजी वस्तों में बड़ी होती है एक लड उपय। लडगी जो उती है सब्लार बड़ा होकर loan क्या सल!. hell ए पेड़ बन जाता है। इस हारा हमने क्या किया इसM ethic like और समझाया मैंने आपको नहीं है 17 knife हां क्या करना बताओ अब को क्या करना कि यह वाला और तर रहे क्यों सब्सक्राइब है जो exercise है यानि जो प्रस्ण उतर है क्यों से नांसर है वो हमारी हम कल की class में करेंगे कल जब मैं class ले आओंगा तब क्या करेंगे प्रस्ण उतर करेंगे सारे तो बेटा मैं आपसे विदा लेता हूँ वापस कल लोड़ता हूँ तब तक के लिए आप खुश रहें मस्त रहें तो नरुस्त रहें अब मैं चलता हूँ वाई वाई हव नाइस रे थैंक यू